तो हे फ्रेंड्स, हेलो, कैसे हो आप सब? तो यहाँ पर ना मैं तो मैंने सारे खड़े मसाले भून लिए हैं अच्छी तरह से और फिर मैं इनको निकाल लेती हूँ ठंडा होने के लिए। उसके बाद मैं तेल गरम कर लेती हूँ फटाफट से जब तक धुआँ ना छोड़ दे। और यहाँ पर मेरा हमारा मसाला ग्राइंडेड हो चुका है, मतलब पिस चुका है, थोड़ा सा ड्राई। और यहाँ पे देखिए तेल में धुआँ भी निकल आया है। तो हम चलते हैं अचार की तरफ। तो ये मिर्चा लहसुन का अचार जो कि हमने पहले से काट के धूप में सुखा के रख दिया था, बहुत ज़्यादा नहीं सुखाया था, फिर भी सिर्फ आधे आधे घंटे के लिए जब तक पानी ना ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे मैंने करायल हल्दी डाल दिया है और मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है और यहाँ पर मैंने जो मसाला मैंने पीसा था उसको ऐड कर दिया। यहाँ पे मैं थोड़ी सी हींग ऐड कर देती हूँ और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। यहाँ पे मैं थोड़ा सा विनेगर यूज़ कर रही हूँ, वाइट वाला, जो कि हम चाउमीन में यूज़ करते हैं वो वाला। और फिर मैं इसमें ऐड कर देती हूँ तेल। और तेल को हम उस क्वांटिटी में यूज़ करेंगे जिसमें कि ज़्यादा ये गीला ना हो जाए, बहुत ज़्यादा तेल ना इसमें ऐड हो जाए, मतलब कि उतना कि जितना मैंने मिक्स हो जाए ये अच्छी तरह से। तो यहाँ पे हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है अचार को बहुत ही अच्छी तरीके से। और हाँ, एक बात और, करायल को ना हमने पीस के नहीं डाला है, ऐसे खड़े डाला है। और यहाँ पे मैंने डिब्बे को धो पोछ के तैयार करके रख दिया है। तो इसी में ना मेरे को इस अचार को ऐड करना, तो ये देखिए मैंने ऐड कर दिया। ये एक किलो का डिब्बा है लेकिन इसमें नहीं हो पाया पूरा और इतना सब बच गया है। तो मैं क्या करूँ, तो मैं इसको एक काम करती हूँ, ठोक ठोक के भर देती हूँ। ठोक ठोक में थोड़ा सा जगह तो हो ही जाएगा। तो देखिए ठोक ठोक के भरने के बावजूद भी इतना सा बच गया। अब इसको मैं काम करती हूँ, कटोरी में ऐड कर देती हूँ और फिर बाद में ना जब ये गल जाएगा थोड़ा सा तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी, और अगर नहीं हो सका तो मैं इसको खाने। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करना।